Hello everyone, welcome to SSC INSIGHT. SSC CGL 2019 Tier 2 result is already published on 19th and Tier 3 result is yet to be announced, but uh, उसका कुछ डेट नहीं आया एसएससी के नोटिस, एसएससी के वेबसाइट में। तो वो कब अनाउंस होगा, कब टीयर थ्री के रिज़ल्ट आएंगे और कब टीयर टू का भी मार्क्स आएगा जो कि टीयर थ्री के साथ ही आएगा, लिखा हुआ है उसके राइट अप में। तो वो कब अनाउंस होगा, कब डिक्लेयर होगा, वो उसका कुछ पता नहीं, उसका कुछ आया नहीं है नोटिस में। तो अब CGL 2019 का जो नेक्स्ट एग्ज़ाम है वो tier 4 है and tier 4 comprises CPT and DEST, that is Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel and typing. First of all, I beg your pardon for my Hindi uh, pronunciation as uh, my mother tongue is Bengali, not Hindi. Uh, most of the candidates uh, of these uh, competitive examinations are from Hindi belt region. So that is why I'm trying to speak in Hindi, but uh, my pronunciation might be not clear in some uh, times. So uh, that's why uh, I beg your pardon. अगर इधर उधर कुछ हुआ तो प्रोनाउंसिएशन आप लोग प्लीज़ उसे इग्नोर करना। ओके, now CGL का जो tier 4 है वो बहुत ही ज़्यादा इजी है with respect to tier 1, tier 2 and tier 3। And उसके लिए कैंडिडेट्स को uh, क्या करते हैं कि उसे बहुत हल्के में ले लेती है, बहुत ज़्यादा प्रेशर लेने की बात नहीं है। वैसे भी प्रेशर लेने की कोई बात नहीं है, बट उसका प्रैक्टिस ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि हम ऐसे एग्ज़ाम वैसे तो नहीं देते हैं ना, ऐसे ही माइक्रोसॉफ्ट PowerPoint और excel के टाइपिंग के देते हैं, टाइपिंग के तो सी एच एस एल में भी है, बहुत सारा अदर्स एग्ज़ाम में भी होता है, पी सी एस में भी होता है, बट ऐसे excel PowerPoint के जो पार्ट है वो ज़्यादातर नहीं देते हम। तो इसके लिए बहुत ज़्यादा इजी होना होने के बाद भी वो थोड़ा प्रॉब्लम होता है एग्ज़ाम में। तो इसके लिए हमें क्या करना है, बहुत आगे से प्रैक्टिस शुरू करना चाहिए। क्योंकि मैंने जब cgl 2018 दिया था तो मुझे ऐसा बहुत सारा कन्फ्यूशन आ रहा था कि ये करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, वो करना चाहिए कि नहीं। तो इसके ये कन्फ्यूशन दूर करने के लिए कोई होता नहीं है। वैसे ही आप जितना ऊपर जाओगे ना कोई एग्ज़ाम में, उतना ही आपका गाइडेंस कम होता जाएगा, क्योंकि सब लोग तो ऊपर नहीं पहुंचते ना। तो इसलिए एज़ मैंने ऐसे फेस किया है ऑलरेडी, तो इसके लिए मुझे लगा कि इसके लिए एक सीरीज़ स्टार्ट करते हैं। तो मेरे पास आ, कुछ प्रीवियस ईयर्स की कॉपी है। प्रीवियस ईयर्स के मतलब cgl 2017 का कॉपीज़ है, cpt and DEST का। तो उसके लिए हम एक एक करके सीरीज़ बनाएंगे, एक एक प्रीवियस ईयर की सेट करेंगे डेली। एंड फर्स्ट मैंने PowerPoint की सीरीज़ स्टार्ट करूँगी।
तो अगर आप लोगों का पसंद आए तो उसको फर्दर एक्सटेंड करना करेंगे तो वो तो कोई बात नहीं। तो cpt का जो एग्ज़ाम होता है PowerPoint Excel and typing each hour of fifteen minutes. So PowerPoint के लिए हमें फिफ्टीन मिनट्स दिया जाएगा एग्ज़ाम में। तो मैं कोशिश करूँगी कि वो जल्द से जल्द मैं टेन मिनट्स के अंदर कंप्लीट करूँ, क्योंकि ये पॉसिबल है, ऐसा कोई कुछ बात नहीं है। तो so that's what I wanted to uh, share with you guys, and uh, see you in the next video. Thank you.